जहिन दोस्तो क्रिशीव डिफेंस एकेड़ मी पालामपुर ना ओनलाइन पोर्टल पर आप छौन स्वागत छे तो आपने आजे SSC GD माटे ना मोस्ट इन्पोर्टन्ट इत्यास्त ना प्रस्टनों जोईशु बराबर तो आपने जंदली गुद्राति मा feldच चैशु कीज़आ और सहुआू तो स्वाल से कैंस्टो कों इबराहीम लोधी ने अरव चामशा बत个 ऑना पंशणों पहलो मुगल समाराट तोँ आपने जवाब हासे ऄए तो के युवाबर बनेयो मुगल सम्राट पराबर बाबर जी छे भी मजानों व्यक्ति जारे बाबर पंदर सोँ ने चार नि अंदर काबुल जीती गयुत बडाबर ने अच चार नि consists of the character ths परद्लव में परणतों बापर तो आम इबराहिम लूदी ना चों दिल्ल आयों कोने परढतों घोट्सपाइब तो कें भाबर संबराण में करें तो कें बाबरी गरीती बराबर जो ही आपना होई बीजो सवार रावी नदी का रुगवेदिक नाम क्या है बराबर तो एमा आपने पूछुई छे के रावी नदी जे छे एनू रुगवेदिक नाम शू छे तो रावी नदी नू रुगवेदिक नाम तशे परुष्णी तशे बराबर तो आज ए वेदिक सभ्यता नामू केवा सवाल जेछे एमा आपने बदाज ओप्षन ने आपने जुई है के दर्यक ओप्षन नो साच्वा जवाब सुछे बराबर तो आज ए परुस्णी जेछे ए रावी नदीनू वेदिक सभ्यता नू नाम छे तो वितस्ता जेछे ए जेलम न नदीनू नाम छे वितस्ता जेछे ए जेलम नदीनू नाम छे असकीनी जेछे चिनाग नदीनू बराबर रुग वेदिक नाम छे वेदिक सभ्यता नू अने शत्रूदी जेछे ए तो तमने नाम परती खवर पड़ी जेछे के शत्रूग नी जे नदी अती आपनी पुदी छे रुगवेदिक सब्बेता नियंदर बराबर क्लियर थाए छे दोस्तो दवे आपने जुई ए नेक्स्ट सवाल ने तो आपनो त्रीजा नंबर नो सवाल गेछे के कांचा मुगल समराट अशिक्षित था तो आतो एकदम फ्लेक्षियोल डीटा वालोज सवाल चे आत अमारे सिधो यादेद राखवानो रहेशे के अकबर जे अतो मुगल सामराट जे नियंदर अकबर जे राजा आतो ए पोते अशिक्षित था तो अशिक्षित था बराबर अबन अतो क्लियर तो जुई आपनों नेक्स सवाल होए तरायन की दूसरी लड़ाई किन राजाओ के बीच लड़ी गई थी तरायनों जे बिजू यूद दतू एक कौनी-कौनी वच्चे था यूद तो तरायनों जे बिजू यूद दतू तो आपने जुई है तो के ऐलेक्जांडर पोरस वच्चे तो थायनों हाईडे स्पीज नूँ यूद थायनों हायने आगलनी स्लाइड में आपने जुई के बही वितस्ता जे जेलम नदी नूँ पौराणिकके वेदिक सभेधा वालू नाम छे तो आँ हाईडे स्पीज ना यूद ने बिजू वितस्ता नूद पण કયુ યુદ કયે છે વીતષતા ક યુદ કયે છે વીતસતા કા યુદ કલીર करीन पाच हो आयो तो अने या बैये पच्छी प्रुत्वीराच चोहाण जो ने बीजाज वडशे लेके अग्यार सोने बानुमी अंदर तारा एनू बिजू युद करियो जैने अंदर मम्मध गोरी जीती गयो तो प्रुत्वीराच चोहाण हार तो अने आवीरी ते मम्मध मोर्य भी आपनों सीले बसना वदारो करयो शूकाम तो के ये बैपच्छी दिल्ली मा एना गुलाम कुत्वुदी ने बगने मुकिंगे और त्यांती शरू अथ थे ती आपना ए दिल्ली सलतनत नी क्लियर थाई छे तो जुई आवी आपने नेक्स्ट सवाद चंद्रगुप्त मोर्य ने अपने आखरी के दिन कहां बिताये थे बराबर तो के चंद्रगुप्त मोर्य जे छे एमना अंतिम 200 चंद्रगुप्त मोर्य क्या गाले आता तो आनो साचो जावब आवसे दोस्तो स्रमण बिल्लगोडा बराबर आजे छे दक्षिन बाजुनों विस्तार छे स्ट्रमवन बिलगोडा चन्द्र गुप्त मोरीय जे चे जाड रले क्ब श्त्रमवन बिलगोडा एले के दक्षिन नो विस्तार जीते आता तो येनी जानकारी आफंड ये टमील ग्रनतों माती मले छे बराबर ये टमील ग्रनत छे अहना नूर अने पूर्णा नूर अहना नूर अने विजो कयो छे पूर्णा नूर तो आब ये तमिल ग्रंतों माती आपनने जानकारी मली ती मित्रों के पैस चंद्रगुप्त मोरिये जे येता येमने दक्षिन विजय मेड़ोतो अपने दक्षिन विजए निए अंधर स्रमाण बिलगोडा सुधी अमनों राज्य विस्तर विस्तरेलों जोवा आपने तो चंद्रगुप्त चमोरेज एता एमने जीवन ना अंतिम दिशों क्या वितावया था तो के श्रमवन बिल गोड़ामा, क्लियर, चुई आपने नेक्स्ट सवाल, शुके जे क्वेस्चन नमबर 6, तो के बारतिय कॉंग्रेस किस सत्र में दो समों में विभाजित हो गई थी, बराबर के बारतिय राष्ट्रे कॉंग्रेस, के कॉंग्रेस जे चे एना बे भाग कया अधिवीशन मा पड़ेता, गुद्रादी मा के तो अधिवीशन के वाएने, बराबर चरम बंथिवर नरम पतिले के जवालवादने, मवालवाद, एक बहु उग्र स्वरूब दारण करे एवा नेता होता, एक जी आता है बहु शान्त प्रकुदी वाला नेता होता, बराब दोस्त, आ सूरत सत्र जे अतुने ओगनिशोने सात्म सूरत सत्र नो आयोजन करवा मायोतु, आजे जवालवादने मवालवाद के चरम पंथि और नरम पंथि जे आपने कईये छिए, एच्छुली आ ओगनिशो पांच ना वारानासी अधिवीशन मा थवानोतु, पने एक टल, एना पछी ओगनिशोने छन्नु अधिवीशन जे थयू, एमा पन आ भाग पडवान आता, पन ओगनिशो छन्नु जे अधिवीशन आतू, एमा सर्वमन्या दादा भाई नवरोजी दक्स बने आता, एतला माटे जे छे आ भाग पड़या नो ता, आजे ओगनिशो शात अधिवीशन मा पड़या ता, एमने खबर हती के नागपूर्जे छे जवालवादी ना जितला पड़ नेता छे, एमनू त्यां वर्चस्वा वद्दा रे छे, एमने तातकालिक दोरणे या सत्रन उस्थल बदली नाकियो, औरने कयो करी नाकियो, सूरत करी नाकियो, तो ब बार्ती रष्टे कॉंग्रेस ना बे भागला, कया सत्र मा पड़या ता, ओगनी सो साथ ना सूरत अधिवीशन मा पड़या ता, क्लियर? क्वेस्चन नंबर साथ आपने जुई है, तो के शीला लेकों में किस राजाओ को देव नाम प्रिये, एवन प्रिये दर्शी अशोक के नाम से जाना जाता है, तो आणी इंदर आपनने खबर अच्छे के शीला लेक साउती बदर कोना जे, तो के आपनने फ्लेक्ट्यूल साचों जाब आउशे है, अशोक नाऊशे, जैना चाउच सिला लेकों आपनने, जुआ मले छे, आज है सावाल दिल्ली सलतनत मा दिशे, आवार नवारा सावाल पुछा है कि कुतुम मिनार का निर्मान कारिये किस ने पूरा किया था, द्यान राग जो दोस्तों सावाल कुतुम मिनार का निर्मान कारिये कि शरुवात किस ने गी, कुतुम मिनार बनावानी शरुवात कोने करी थी, तो अब शरुवात नी अंदर कोन आउशे, कुतुम बुदिन एबग, कुतुम बुदिन एबग जे चे, अनू निर्मान कारिये पून करावी शकता न थी, तो आपने जुई है कि चंद्रगुप्त मोर्य जेशे एमना दर्बाद नियंदर दार्शनिक तरीके महिएस्थनीज याद करोगे जारे सेल्युकस नीकेडर परेला एलेक्जान्डर ना सेनापती ने आपणा चंद्रगुप्त मोर्य पराजे यापेश एले एलेक्जान्डर जे शेल्यूक स्नीकेडर जे आता एमने एमना दिक्री एलेनाना मेरे जे कराया था आ उपरान सिंद कनहार काबूल वगरे वगरे प्रदेश चंद्रगुप मोरे ने आप आता अने आ उपरान तेमने एक दार्शनी कतो मेगेस्थनिस एने खुब इंपोर्टेंट था तमारा माटे तो मैगेस्थनिक से कई पुस्तक लगी थी इंडिका तो ए इंडिका मती आपने मोरी एवंस्टना ने पाटली पूत्र जेमनी राध्दा नी थी एनना गणा बद्धा आपनने पूरावा मली आवा चे गणी बदी जानकारी मला च बिजू चुए तो बिंदू सर तो हाँ एना दर्बार बर डेमो ट्रेस आए तो हर्सवर्दन ना दरबार ने अंदर हुएन सांग आयो तो वास साची चा हुएन सांग के पूस्तक लखी थी कई अती भई सी यू की बराबर चुए लिया जो सी यू की नामनी पूस्तक जे चे हुएन सांगे लखी थी तो भई आपन साच चूछे तो भई तम्हारा जवाब सुआँ से तो के सबी सही है तो भई बद्दा आज ओप्शन साचा छे क्लियर बराबर अवे आपने जोई शू अनुजे चे सिंदु गाटी सब्दाम काया स्थले थी मले तो भई आणनो साचो जवाब सु आपशे चनहु दड़ो बराबर अचनहु दड़ो नामनुजे प्रदेश जे चे ए ओगनिशो ने 31 मा सोधवा मा आयो तो ओगनिशो ने 31 ने अंदर आपने चनहु दड़ो नाम अउस्ट मेके जुओ मित्रो एकत सवाल नी अंदर तमने बिजा गणा बजा सवाल जुओ मले शे बराबर 360 डिग्री आपड़े जैशो तो पई पुगनिशो ने 31 ने अंदर आणिस्ट मेके नाम ना उत्कनन करता द्वाला चनहु दड़ो नी सोध करवा मावी थी अन्या चनहु दड़ो माथी आपड़ने बई मणका बनावानू कार्खा नू मले छे आ उपरां ता चनहु दड़ो ने बिजो आएमपी सवाल तमने नू दड़ो माथी प्राप्त थेला जुवा मले छे क्लियर चल आपने आवे जुए नेक्स्ट क्वेस्चन बहुत दर्म का महायान और हीनियान में विबाजन किस संगीती के दोरान हुआ था तो बई प्रथम द्वितिय त्रितिय और चतूर्थ बराबर तो आनो साचो जव है चतूर्थ बवध संगीती चोथी बवध शंगीतीBU जेवाद धर्म मठायान में और हैं ब stats नेक्स्ट कुषान उना अग्रवह एक राजया थिन्य तो क्वैस्ट कनीषक ना समयनिनिंध क्यं बंढ़ा ही ती तो कई कंडलवन खाते बरा pare यत तो कि कुं tą क्या बराई यह थी कुंडल वन खाते बराई यह थी बराबर तो आज चतुर्थ जे बहुत संगीति यह थी एना अध्यक्स कौन आता अध्यक्स ना सवाल पर पूछाया जे पर बहुत संगीतियों थाई के जहीं संगीति थी एना तो आज चतुर्थ बहुत संगीति ना अध् पाटली पूत्र ची उठाएन लायो तो बौध नू भीक्षा बात्र हाथू बरबर तो आश्वा गोस्टने पाटली पूत्र ची उठाएन लायो तो चोथा नमबर नीचे बौध संगीती चे अमा ही नियान अने महायान नी अंदर बौध दर्मना भ्या फांटा पड़ेला ज समझी है तो थोड़ा गणा फेरफार पूसीबल छे बराबर तो तमने ओए कदा चवाल पूछा के बिहार और बंगाल इस्ट इंडिया कंपनी के आधिन कब हुआ ताके बिहार ने बंगाल नीजे सत्ता आती गई इस्ट इंडिया कंपनी ना हाथ मा कई साल मा आवी हती तो आनो भी साचो जवाब सु थाशे तो आनो साचो जवाब थाशे सत्तर सोने पांसेट नी अंदर आ सत्तर सोने पांसेट नी अंदर जारे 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 सत्तर सोने अंदर याने अलाबाद नी संधी करी बराबर अलाबाद नी संधी थाई अन्य अलाबाद नी संधी नी अंदर बिहार अने बंगार जे छे ए बनने प्रांत ना प्रांत नी सत्ता जी छे कोना आदिन थाई पछी इस्ट इंडिया कंपनी ना आदिन थाई तो आपनों साथ चो तो गसन 1789 में एक नाटक अभीगनान शाकूंत लम का अंग्रेजी में अनुवाद किस ने किया था एक दम फ्लेक्चुरी डेटा छे आनि अंदर तमारे सीधो जवाब जी आत रखवान हो था कि अभीगनान शाकूंत लम जे छे काली दासे लख्यू छे बराबर अंग्रेजी अनुवाद करेलू हतु बराबर होए पचीनों सवाल जे ए शू कह छे तो गए खिलाफत आन्ट खिलाफत आन्टोलन का आरंप किसने किया था खिलाफत आन्टोलन नो आरंप जे छे ने अली बंदू ये करें तो बराबर महमद अली अन्ट बिजा कोन था तो कैशोकत अली अपने फटा फटा अखिला फटा आन्टोलन ने को ओर्वीव जो आजी है तो जारे पहला बीश्वीव दिनी अंदर ब्रेटीश अरो जीते गया था तो आमने जितला पन मुस्क्लिम देश अता बराबर इरां चे इरान चे तूर्क चे ए बदा देशों पर एक मतलब केवाई के नियम लागू करें तो ट्रिटी ओफ सेवर्स नाम नो अने एना कारण है मुस्क्लिम देशों नी अंदर आमने पोता नी सत्ता जमाई थी अले आपना गांधी बापुजे तो आमने मोको जुए लिदोंने बदा मुस्क्लिमोंने गिदू कपे तमारे मेत्रुतों मा आ शोकत अली ने मोहमद अली अली बंदुए भई खिलाफद अंदोलन नी शरुआत करिया ना खिलाफद अंदोलन पजी बेक टूबेक बिजाज वर्से गांधी जी असरकार नों अंदोलन पन शरुआ चे बरापर तो याद रख जो खिलाफद अंदोलन का अली बंदुए था असरयोक अंदोलन को क्यो निलंबन किया गया था आपने अगरण ना स्लाइड नी अंदर सवाल जो है खिलाफद अंदोलन जी शरुआत करि थी शोकत अली बंदुए महमद अली ने शोकत अली महत्मा गांधी ना कहए थी आज ए महात्मा गांधी जे एमने जुओ यू के अंग्रेज उपर बहु दबाण वधी गईू छे बराबर आ आंदोलन ना कारेन तो अमने बेक टू बेक बिजाज वट से बिजू आंदोलन करिए अ सयोग नुँ आंदोलन जेनी अंदर विदेशी माल नो भाईषकार करू यू बापु यह गिदू दू तो आंदोलन जी आतू बहु सरस्त रिज़ते जतू तो बापु यह शा कारने आंदोलन ऑच्छु खेन चीली दू तो बेक चोरा चोरी माँजे एक गटना वणी ती इंचा कग गटना बराबर लखनाव नू गोरखपूर बराबर कदा जग्या पुछीला तो पन आपन ने आवड भी जुई है लखनाव नू गोरखपूर जी आतुने त्या अगल भी पूली स्टेशन मा केटला क्रांधी कारी हो जी आता है हमने आको पूली स्टेशन सडगाय मारे तुन 22 जितला अंग् कर्मियोंने मारी नाख़ंमाय आदा आपन्नाग कबशfilm खबर जैंड महात्मा गंदि तो अहिंसा ना पंथे चार्वा बार्तियोंमारा सत्य आने अहिंसा मार्ग मारी ने संबजी शक्या नहीं अने आ कारणे जी महात्मा गांधी जी छे अमने भई आ अस अकार नू के अस अयोग नू आंदोलन जे पाचु कहें चुई वह तो यह लगे निलंबित कर यू हतो कौन चा एक सुल्टान असोक स्थम्ब को दिल्ली लाया था बराबर दिल्ली सल्टनातों येवो कए सुल्टनातों जे सम्ब्राइट असोक ना जे स्थम्बालेक जी 7 जोवाँ मले छे एमाना 2 स्थम्बा लेक जे छे अने 2 दिल्ली लावे वतो बराबर तो तमें जारे असोकना स्थम्ब लेक जुओ छो तारे 7 स्थम्बा लेक नी अंदर तमारे आनो साचो जवाब तो पहला होचे फिरोज चा तूगलक बराबर फिरोज चा तूगलक फिरोज चा तूगलक जे छे एम मेरट अने टोपरा ना भेज जे स्थम्ब लेक जे अने दिल्ली लावे तो एथले आपने असोकना जारे जुई ची ये स्थम्बा लेको तेरे दिल्ली मेरट अने दिल्ली टो पर आएवाब ये स्तंबाल एकोना नाम लखी है छी है बर्याब तानों साचो जवाब सु आउशे भई फिरोज चा तुब लग आउशे क्लियर हडपा के खंडरों को पहली बार किस ने देखा था आपने फ्लेक्चियोल डेटा चे सिधे सिधो तमारे यादत राखवानों थाई छे के भई हडपा ना खंडर जेचे साउथी पहला हडपा संस्कुरूती के सिंदू गाटी सब्बेता नों कोई पन स्थर जेचे हडपा ना उशे से साउथी पहला कोने जोवा मला था केटला ग्रेलवे ना मजूर हो जेता हमने या खंडर जोई तु बढ़ एमने कहीं जाजी खबर पड़ी नए पन समय जेता चार्स मेशन जेता हमने आडपा ना खंडर होने जोया अने हमने पछी अनुमान लगा यो कि आज थर जेचे ए सामान ने जग्या नथी पन को बहुँ मोटी संस्कुरू दीजे छे बहुँ और सो पहला था ही गेती है ना उसे सोवा क्यां जोया मले छे बराबर तो हडपाना सौथी पहला उसे कौने जोया था तो बही चार्स मेशन नमना विद्वा ने जोया था पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था बराबर तो आगर साचो जवाब आउसे बही 21 एप्रिल पंदर सोने 26 21 एप्रिल पंदर सोने 26 बराबर आपने आणी आगल एक पेलो सवाल जो हो तो इब्राहिम लोधी नामनों जो लोधी उसनों साशा गतो है न बही कैया मुगल समराट है राए तो आपने जोया नों साचा जवाब आउतो तो बाबर तो आप पानीपत नुझे युद्ध तो ये कौनी-कौनी वच्चे थायू तो कै बाबर और इब्राहिम लोधी सी बाबर है राए और दिल्ली सल्तनत नों बई अन्त आयो अन्ने त्यांती सरुवात थाई मुगल सामराज्ययने चलो नेक्स्ट सवाल चू कैछे जन्दली तमारा प्रस्टो नी अंदर आपने जुए तो जिटला पने इतियास नी अंदर इन्पोर्टन युद्ध थाई अन्दर थी अवर दवर अमारा सवाल पुछाता होए चे अमुग गणा खरा प्रिवीसर क्वेस्टे अचे आपना तो आपने जुए के खानवा का युद्ध कब हुआ था बलाबर तो खानवानु जे युद्ध चे चे पंदर सोने सत्याविश्मा थाई ओ तो खानवानु जे युद्ध चे ए बाबर अन्ने राणा सांगा वच्चे थाई वदू बराबर आ राणा सांगा एनी जग्या राणा संग्राम सी पन लखाई चे राणा संग्राम सी एज राणा सांगा चे तो राणा सांगा अन्ने बाबर वच्चे जे चे अपन्दर सोने सत्याविश् खानवानों युद्ध थयो हतो क्लियर गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में बाग लेने के लिए लंडन गए थे तो आज ये सवाल छे एनिंदर तमारा विजा एक बे सवाल उबाथ ही जाए छे एक तो ओ सवाल आवे हमना अज कोई परिक्षा मा आतो के बई गोलमेजी परि परिशद मा बाग लेवा माटे गया था तो पहली गोलमेजी परिशद जी आती ए परिशद नी अंदर कांधी जी जी आता एमने बाग लिदो न तो केम के बापू दांडी यात्रा मा व्यस्त आता बरापर तो पहली गोलमेजी परिशद मा बापू आजर न था बापू जी जो आपने गिदू हैं कि बापु जी आजर है था पण पछी तमने खबर जी बाबा साई बे सेपरेट इलेक्टोर अट नीजे वाद करी थी एना कारण या गोल में जी परिशद कैंसल रही थी जी गोल में जी परिशद नी अंदर तो कोंग्रेस ने कि बापु ने आमंत्र न तूज ने तो आपनो साचो जवाब सुद थाशे बै कि गांधी जी बीजान नंबर नी गोल में जी परिशद मां आजर हता जो आपने गिदू हैं के बैई इतियास नी अंदर जी टला पन इन्पोर्टन युद थाई गया एना सवाल अवार नवार बहु अखत पुछाएला जोवा मला है छे तो अवेसू सवाल आए तो के चंदेरी का युद कब हुआ था तो के चंदेरी नूँ युद भय कही साल महा थाई तो के चंदेरी नूँ युद छी चे साच्वा जवाप्शो आउसा है 1508 डर जोवा अवाच्चे थाई तो अने राजा मेदनी राय थाई तो बाबर 159 तीसमा आउसान पामेन युखार उत थिओ कारण के जो बाबर वादारे 4-5 वरस जिवे ओत तो बेहनी एवरेज सारी येदी 526 मैने पाणी बदनू पहलू युद करियो आपने जोयू बराबर पई 1527 बिलू खानवानू युद दू राणा सांगा सामे ये जोयू 1528 बाबर राजा मेधनी साहला में लड़े अजुद 1531 मां युद कर से मेहमूर लोधी सामे बाबर नी अल्मोस्ट एक वरस महारी एवरेज चालती थी बाबर नू अवसान दयू ने आपड़ा माइटे बहु सारा समाझा रहता के आपड़ा सीलेबस वधी जटो क्लियर छे तो राजा मेधनी राजा मेधनी राजे छे ने आगल आपने जूयू तो के राणा सांगा जे एता ने बहु एमना सपोर्ट मा आता बराबर राणा सांगा ना सपोर्ट मा आता राजा मेधनी राई अवे शरू अदमे यू क्यावाई छे के बाबर हैंने बही कहुतु के बही समाधान करी लिए पन राजा मेधनी रहे बहु वदारेट पड़ता सपोर्ट मताराना सांगाना एमना करने गिदुगना युददत कर सो पड़ी बाबर है गिदुग कशो अदनी हेड़ो तान करी यूद बाबर मा बाबर जीतो तो ने राजा मेधनी रहे नो पराजे थे तो पर चंदेरी का यूद कब हुआ था 1528 में हुआ था चलो नेक्स्सावल एस मंमोध घजनी ने बारत पर कितनी बार आक्रमण किया था महुमध घजनवी बैर एक आये जबर जस्त आक्रमन कारी आयो बारत मुम्मत गजनवी बारत उपर किटली वकत चड़ाई करी दी, बारा पर किटली वकत बारत ने लूंट विदू के चड़ाई करी दी, तो आपना गुजरातना, सोमनात्म, ये वेक्टे शोलंकी वेस्नी अंदर भीमदेव, प्रथ सब्सक्राइब नहीं आधा दो यहां किया चांड किया किसके सवाहर के दो रहां प्रदान कि या ता तो कर a चंदरा गुपत मोरिय ना दर बाने अपने कभ़द जे चंदरा गुपत मोरिय य पिला पर podob्य अपे नंद नंज ना संत्ता ने उथलाएं ने मोरिय वंशुँ नी स्थापना करे तो यह एंदर सोथी वढगा रहरन फालगों नो तो तो चानक के अनो चंद्रगूप मोर्या नी मदद करवा माटे चानक के विशेक्त में थोड़ा फ्लेक्शुल डिटा जुओ तो आमनू मुर्ण नाम शुओ भै विश्णू गूपत अतू आमनू मुर्ण नाम अने विजू आमने एक कोटिल्यन अर्थिशास्त्र करी अने एक पुस्तक लखियू छे बराबर तो आप ये सवाल जेचे आज जनरली खबर है जेशे बद्धा विद्ध्यार थी होने तो आपने एक वगत गोत्रू करी लिए बराबर तो आनो साचो जोब सो आउसे बई चंद्रगूपत मौरी आउसे क्लियर बक्सर का युद्ध कब हुआ था अपने आगल जूए बंगाल ने बिहार नीचे सत्ता आती इस्ट इंडिया कंपणी ना अथमक कई दीते आई अने स्लाइड मों में तमने समझा युदू क्या बारत ना त्रवन राजा एक बाजू आता अने हां में खाली एक लिए इस्ट इंडिया कंपणी है थी बराबर सुजा उद दोला सुजा उद दोला आता एक बाजू बिजा नमबर मों जूये तो शाह आलम दृती है अने त्रीजा नंबर मों बिला मीर जाफ़ड जी आता एमना जमाई आता मीर कासी बराबर अवधना नवाप जेचे मुगल सामराजना नवाप जेचे न बंगालना नवाप जेचे अने आत्रने जणानी सामे कोण अतू भै हेक्टर मुनरो आता कौण अता एक्टर मुनरो आता वह जाने अने आत्र है कै का आ लोको जूडे इपना भारत ना राजा मुडे 40,000 डात 10,000 डात झातky आता थां त्रặtो एक्टर मुनरो आता बराबर इपना त्रणे तो बलाबर रती उचे siade मेंदान मां अमारी जुड़े दगो करशे तो एम एक बीजाओ पर विश्वास हतो एमने जना कारण अब एक्टर मुंद्रों नू सामान या दस अज़ार जिलू सेनने पन जिती गयू तो आ युदनी इंदर एक्टर मुंद्रों एदला कि इस इंडिया कम्पनी नो विजय थ अने आपना बारत ना जिटला पन नवा बते इमनो पराजे थे थे तो बराबर तो बक्सर नो युद क्या रहे था युदू बावीस ओक्टूबर सेतर सोने चो सटनी इंदर क्लियर बारत छोडो आंदोलन कब शुरू किया गया था बराबर आपन जनरली विद्धियार्थ बारत छोडो आंदोलन क्यारे शरू करवामा आविदू तो आनो साचो जावब सो आउसे बाई ओगनिसो ने बेतालीस नी अंदर क्विट इंडिया मुमेंट 1942 बीजा आपने ओप्शन जुए आनी अंदर तो बाई ओगनिसो ने ओगनिस नी अंदर किटलिक नौंध बात्र का गटनाओ बनी थी जैमके आपने जुए तो एक तो खिलाफात अंदोलन आपने आगण जुए ये खिलाफात अंदोलन जे छे ए आपने ओगनिसो ने ओगनिसमा थयू तो एसी वाई तमे जुए तो मौंटे क्यू चेम्स फोड नो एक सुधारो आयो तो मौंटे क्यू चेम्स फोड ने बीजु एक आपना बारतियो माटे खुबज दूखद गटना जे जलिया वाला बागनो अत्याकांड थयू होतो वराबट जलिया वाला बागनी जे अत्याकांड नी गटना थी आव त्रणे गटना ओगनिसो ने ओगनिसमा थे थी वी जो ओगनिसो ने पांच नी अंदर आपने जुए तो अके भई लोड करजन आ था नहींने बंगार नना बागला करहा था तो बंग बंग जे छे ओगन सबाब नो ऊतो तो आपने 1198 निंदर एक रिपोर्ट रजू करातो कई रिपोर्ट इंदर नहरू रिपोर्ट अतो बढ़ाबर तो आ सवाल निंदर आपने जुऊ तो बीजा चार एक सवाल आपने जुई लिधा तो कि 12 छोडो अंदोलन आपना आस ओ जवाब सू आपको यह बराबर ठीक छे दोस्तो थाइंक्यू सो मच आपने हिस्ट्री ना बहुज इन्पोर्टन सवाल जोया आगल पन आपने आवा आवार नवार सेशन करी शुँ अने आवनारी परीक्षाओं माटे उप्यू केते आवार सेशन करता रेशु तो जोता रहो बराबर थाइंक्यू स अन्दो लोक्त